बिग बॉस फेम Elvish Yadav की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। रेव पार्टियों में सांपों का जहर सप्लाई करने के मामले में बड़ा खुलासा सामने आया है। नोएडा पुलिस ने इसकी जांच के लिए जयपुर एफएसएल को इसके सैंपल भेजे। अब एफएसएल रिपोर्ट में कोबरा केरित प्रजाति के सांपों का जहर पाया गया। फेमस यूट्यूबर Elvish Yadav समेत सपेरों के खिलाफ नोएडा सेक्टर उनचास में मुकदमा दर्ज हुआ था। बीजेपी सांसद मेनका गांधी के एनजीओ के द्वारा ये मुकदमा, ये एफआईआर दर्ज करवाया गया था। इस मामले में सपेरों को पुलिस ने जेल में भेज दिया। वहीं सपेरों के कब्जे से बरामद सांपों के जहर को भेजा था एफएसएल जांच के लिए लैब में। सांप तस्करी और नोएडा में रेव पार्टी मामले में धीरे धीरे जो जांच है वो आगे बढ़ती नजर आ रही है। बीते साल नवंबर में आरोपियों को रिमांड में लेने के बाद नोएडा पुलिस उनसे कई घंटों की पूछताछ कर चुकी है। इस पूछताछ में पुलिस के सामने कई खुलासे आए हैं, कई आरोपियों के नाम सामने आए हैं। अब आरोपियों ने ये भी जानकारी दी थी कि Elvish Yadav की पार्टियों में बदरपुर से सांप लाए जाते थे। आरोपी राहुल ने पुलिस को बताया था कि वह रेव पार्टी में सांप और जहर का इंतजाम करता था। जैसे डिमांड होती थी उसी के अनुसार सपेरे से लेकर ट्रेनर और बाकी चीजें प्रोवाइड करवाता था। उसने पुलिस को कुछ अन्य आरोपियों के भी नाम बताए थे जो रेव पार्टी में बीन प्रोग्राम और सांपों का खेल करवाते थे। उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जिसका एल्विश और फाजलपुरिया से कनेक्शन भी था। उसके बाद से ही पुलिस उसका पता लगाने में जुट चुकी है। बता दें कि एनजीओ का दावा है कि बिग बॉस विजेता Elvish Yadav नोएडा में रेव पार्टी किया करता था। एफएसएल की शिकायत पर एल्विश की रेव पार्टी करने वाली जगह पर छापेमारी कर पांच लोगों को गिरफ्तार किया था और उनसे नौ जहरीले सांप बरामद किए गए थे। अब ऐसे में देखना ये काफी दिलचस्प होगा कि जिस तरीके से बार-बार फेमस यूट्यूबर Elvish Yadav पर इल्जाम लग रहे हैं, कभी थप्पड़ मारने का, और अब एक बार फिर से रेव पार्टी का जो मामला है वो उजागर होता नजर आ रहा है, फिर से उठता हुआ नजर आ रहा है। ये मामला ऐसा लग रहा था कि दब चुका है, लेकिन एक बार फिर से एफएसएल की रिपोर्ट आने के बाद से ये मामला जो है फिर से उजागर होते नजर आता है और जिस वजह से एक बार फिर से फेमस यूट्यूबर Elvish Yadav की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं।